Hello everyone, welcome back to our channel Rise for Excellence आज के इस वीडियो में हम 16th and 17th जुलाई के करन्ट फियर डिसकस करने वाले हैं तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं हमारा आज का फर्स पॉइंट है कि RBI ने लॉंच किया है Retail Direct Scheme को अगर आप देखें तो RBI का फुल फर्म है Reserve Bank of India और ये स्कीम जो है Retail Investors के लिए है इस स्कीम के तहर्ट जो है वो लोग directly buy and sell कर सकते हैं Government Securities को अगर आप देखें तो RBI की 25th गवर्नर है शक्तिकान दास इसके Headquarters है मुंबई में और इसको स्थापित किया गया था 1st April 1935 पॉलकटा में हमारा next point है कि A.R. रह्मान ने Tokyo Olympics के लिए एक song को launch किया है जिसका नाम है Hindustani Way अगर आप देखें तो इस song की singer है Ananya Birla और इसको compose किया है और music दिया है A.R. रह्मान ने इस song की launching पे Minister of Information and Broadcasting अनराग ठाकुर जो थे वो भी present थे हमारा next point है कि हमारे जो Vice President है Venkia Naidu उनको जो है एक book दी गई है जिसका नाम है Urdu Voids and Writers Genes of Deccan ये जो book है ये लिखी गई है Senior Journalist J.S. Iftikar के द्वारा और अगर आप देखें तो Naidu जी ने उनके बारे में ये बोला है कि इस book में जो है वो Deccan की culture tradition और वहां के जो literature है उसके बारे में बताता है हमारा next point है कि cabinet में जो है वो एप्रूब किया है आयूश mission scheme को continue करने के लिए अगर आप देखें तो Prime Minister Narendra Modi ने जो है इसको approval दिया है National I.U.S. mission जो है एक centrally sponsored scheme है और इसको अगले 5 साल के लिए continue किया जाएगा ये scheme जो है 1st April 2021 से March 31,2026 तक जो है लागू होगी अगर आप देखें तो center ने इसके लिए जो पैसे allocate किये है that is rupees 4,607 crores हमारा next point है कि इंडिया का first grain ATM जो है वो गुरू ग्राम में खुला है अगर आप देखें तो ये फारुक नगर में है और यहां पे जो है 70 kg grain जो है वो 5-7 minutes में आप ले सकते हैं हमारा next point है कि NTPC जो है वो इंडिया का largest solar power park बनाएंगे कच में कच जो है वो गुजरात में है अगर आप देखें तो NTPC का full form है National Thermal Power Corporation Limited और ये जो solar power park है ये एक renewable energy का source होगा हमारा next point है कि PM Modi जो है अभी हाली मेवारा नसीगेथ है और उन्होंने वहाँ पे जो है वो inaugurate किया है around 15 करोड के projects को अगर आप देखें तो उसमें जो included है वो है tourism development के बारे में bridge flyover के बारे में and various public projects के बारे में हमारा next point है कि ISRO ने successfully जो है वो third test कर लिया है विकास engine के उपर जो की गगन यान प्रोग्राम के लिए है अगर आप ISRO का full form देखें तो that is Indian Space Research Organization हमारा अगला point है कि जो पियूश गोईल है union minister उनको जो है leader appoint किया गया है राजिसभा में और वो July 6 से जो है काम करना शुरू कर चुके है हमारा next point है कि RBI ने जो है mastercard इस या पर restriction लगाए है ताकि वो new customers को add ना कर सके और ये इसलिके किया गया है क्योंकि payment system data के जो storage है वो ठीक से नहीं हो पाई हमारा next point है कि UAE जो है वो first Gulf nation बना है जिसने इसराइल में अपना embassy खोला है अगर आप UAE की perform देखें तो that is United Arab Emirates और यहां पे जो हैं दोनों countries ने sign किया है इस agreement को अगर आप देखें तो यह जो new mission है इसका location है तेल एविव स्टॉक exchange building और यह जो ceremony है यह attended की गई by new Israeli President Isaac Herzog हमारा next point है कि national award winning actress सुरेखा सिक्री जो है उनका हाली में अभी निदन हुआ है अगर आप देखें तो उनको तीन बार जो है वो national award मिला था और last बार जो है Netflix पे देखा गया था ghost stories पे हमारा next point है कि जो Rajnath Singh है हमारे रक्षा मंतरी उन्होंने एक app को launch किया है और इस app का नाम है CPGRAMS अगर आप इसका full form देखें तो that is centralized public grievance re-address and monitoring system ये app इसलिए launch की गई है ताकि जो लोगों की complaints है उनको अच्छे से analyze किया जाए सके और automatically handle किया जा सके इससे क्या होगा कि जो time है वो भी बचेगा और चीजों में transparency भी आई की अगर आप अधानी ग्रूप के बारे में देखें तो ये एक Indian multinational conglomerate है conglomerate का मतलब होता है कि जिनके different business है और इसके headquarters एहमदाबाद में है इनके जो founder है that is Gotham Adani और इसको स्थापित किया गया था 20 July 1988 को इसके अगर आप subsidiaries देखें तो that is Adani Power, Adani Ports the fastest batsman बन गए है जिन्होंने score किया है 14 ODI centuries को और ये जो है ये पाकिस्तान के captain है तो चलिए एक बार जो है वो summary देख लेते हैं RBI ने launch किया है retail direct scheme को AR Aiman ने जो है वो launch किया है Tokyo Olympics के लिए chair song जिसका नाम है Hindustani wave हमारे जो vice president है WNK and I do उन्होंने एक book को receive किया है जिसका title है अगर आप देखें तो cabinet ने जो है वो approve कर दिया है national IUS mission scheme को फिर से 5 सालों के लिए नेक्स पॉइंट है कि इंडिया की first grain ATM जो है वो गुरुग्राम में खुली है NTPCA ने जो है वो इंडिया का largest solar power park बनाना है कच में जो की गुजरात में है नेक्स पॉइंट है कि PM Modi ने इनॉग्रेट किया है 15,000 करोर के projects को वारानिसी में नेक्स पॉइंट है कि इसरो ने successfully जो है अपना एक third test जो है विकास इंजिन पर conduct किया है जो की गगन्यान प्रोग्राम के लिए है हमारा नेक्स पॉइंट है कि प्यूश गोईल जो है उनको राजी सबा का लीडर बना दिया गया है RBI ने जो है Mastercard Asia पे restrictions लगाए है ताकि वो new customers को add ना कर सके हमारा नेक्स पॉइंट है कि UAE जो है वो first Gulf nation बन गया है जिन्होंने इस्राइल में अपना Embassy को खोला है नेक्स पॉइंट नेशनल आवार्ड विनिंग एक्टरस जो है सुरेखा सिक्री उनका निधन हो गया है हमारा नेक्स पॉइंट है कि राजनात सिंग जो है उन्होंने लांच किया है Artificial Intelligence Based Gravians Analysis आपको इसका नाम है CPGRAMS आइंड अदानी ग्रूप्स जो है उन्होंने मुंबई एर्पोर्ट मैनेजमेंट को टेक ओवर कर लिया है और हमारा आज का लास्ट पॉइंट है कि भाबर अजाम जो है वो फास्टेल बैट्समें बन गे हैं जिन्होंने स्कोर किया है 14 ODI Centuries को तो हमारे आज की वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो helpful लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेर करें थैंक्यू